नमस्ते छात्रों, आज हम कक्षा पांचवी की जो किताब है रिमझिम, इस किताब में पाठ सत्रह जो है छोटी सी हमारी नदी, इस कविता के जो क्वेश्चन आंसर है इसके बारे में आज हम अध्ययन करने वाले हैं। तो पिछली दो वीडियो में हमने इस कविता का अध्ययन किया था। आज हम इस कविता के ऊपर दिए गए सवालों के जवाब किस प्रकार लिखने चाहिए इसके बारे में आज हम अध्ययन करने वाले। ये सवाल तुम्हारी नदी कविता के बाहर यह किसकी तरह लगते हैं, कविता और चित्र, कविता से आदि तरीके से सवाल दिए गए हैं। तो उसमें पहला है तुम्हारी नदी। उसमें क्वेश्चन नंबर वन ये दिया गया है कि तुम्हारी देखी हुई नदी भी ऐसी ही है या कुछ अलग है। अपनी नदी परिचित नदी के बारे में छूटी हुई जगहों पर लिखो। डैश डैश से हमारी नदी डैश डैश धार, गर्मियों में डैश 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 जाते पर। तो ये फिलिंग द ब्लैंक्स आपको क्या करने हैं, भरनी है। जैसे कि उजली से हमारी नदी तेज इसकी धार, गर्मियों में इसके पानी में घुसकर जाते पार। तो इसी प्रकार इसका आंसर हमें लिखना चाहिए। दूसरा है कविता में दी गई बातों के आधार पर अपनी परिचित नदी के बारे में बताओ। जैसे कि उसकी धार कैसी है, उसका पाटू कैसा है, बालू है या नहीं, कीचड़ है या नहीं, उसके किनारे कैसे है, बरसात में नदी कैसे दिखती है आदि के बारे में आपकी जो परिचित नदी है जिसे आप जानते हैं उसके बारे में हमें लिखना है। जैसे कि धार, जो हमने देखी उस नदी की धार कैसी है, कुछ धीमी हो गई है। पाट, हमारे परिचित नदी का पाट ढालू है। बालू, इस नदी में बहुत सी भालू है, बालू है। कीचड़, इस नदी के किनारों पर कीचड़ और रेत भी है। बरसात में नदी यानी कि बरसात में इस नदी में पानी अधिक भर जाता है। तो इसी प्रकार हमें दूसरे क्वेश्चन का आंसर लिखना चाहिए। तीसरा है तुम्हारी परिचित नदी के किनारे क्या-क्या होता है। तो हमारे परिचित नदी के किनारे लोग पूजा पाठ करते हैं, कुछ लोग मछलियाँ पकड़ते हैं, बच्चे यहाँ नहाते हैं तथा दूसरे लोग अपने अपने अन्य काम भी करते हैं। इसी प्रकार इस नदी के बारे में हमें लिखना चाहिए।
चौथा क्वेश्चन है, तुम जहाँ रहते हो उसके आसपास कौन सी नदियाँ है, वे कहाँ से निकलती है और कहाँ तक जाती है, पता करो। तो आप ये पता, आपको ये पता करना चाहिए कि कौन कौन सी नदियाँ निकलती है, ये नदियाँ कहाँ कहाँ जाती है, इसका आंसर आप खुद लिख सकते हो। उसके आगे है कविता से बाहर। इस किताब में नदी का जिक्र और किस पाठ में हुआ है, नदी के बारे में क्या लिखा है। तो इस किताब में नदी का जो जिक्र हुआ है वो किस पाठ में हुआ है, तो नदी का जिक्र नदी का सफ़र इस पाठ में हुआ है, जिसमें नदी के उद्गम, मुहाने, जलप्रपात, उसका मार्ग, उसकी गति, उससे बनने वाली घाटियाँ आदि का वर्णन किया गया है। दूसरा सवाल है, नदी पर कोई और कविता खोज कर पढ़ो और कक्षा में सुनाओ। तो आप नदी पर कई कविताएँ खोज सकते हैं, ढूंढ सकते हैं और वो आपको कक्षा में पढ़ानी है, तो आप सिर्फ खोज कर रख सकते हैं। जैसे कि बहता जल, नदी का जल, बहता कलकल, ये है, है ये बिल्कुल स्वच्छ और निर्मल। बच्चे नहाते इसमें हर पल, कहीं उछल कर कहीं मचल कर बहता रहता है समतल। तो इसी प्रकार हमें उस नदी का, नदी के बारे में कविता ढूंढकर लिख सकते। नदी में नहाने के बारे में तुम्हारा क्या अनुभव है? तो नदी में नहाने के बारे में एक अलग ही ताजगी मिलती है। नदी में नहाकर हर प्रकार की थकावट मिट जाती है और शरीर में चुस्ती और फुर्ती आ जाती है। तो इसी प्रकार नदी में नहाने से हमें यह अनुभव मिलता है। क्या तुमने कभी मछली पकड़ी है? अपने अनुभव साथियों के साथ बांटो। तो आप हर रोज नदी के किनारे मछली पकड़ने के लिए जाते होंगे, तो आपको क्या अनुभव आते, वो अनुभव अपने साथी के साथ बांटने, शेयर करने। जैसे कि नदी के किनारे हम घूमने गए थे, वहाँ हमने एक मछुआरे से कांटा लेकर मछली पकड़ी। हमने मछली पकड़ना बहुत अच्छा लगा, लेकिन हमने मछली पकड़ने के बाद उसे वापस नहीं नदी में छोड़ दिया। मछुआरा मछली माँगता रहा, पर हमने उसे नहीं दी, क्योंकि हमें उसे मारना नहीं चाहते थे या हम उसे मारना नहीं चाहते थे। तो इसी प्रकार आपके अनुभव क्या करने, आपको शेयर करने हैं। उसके आगे यह किसकी तरह लगते हैं? तो नदी की टेढ़ी मेढ़ी धार किसकी तरह लगती है? तो सांप की तरह लगती है। किचपिच किचपिच करती है मैना, किसकी तरह लगती है? तो नन्ही सी चिड़िया की जैसी लगती है। उछल उछल के नदी में नहाते कच्चे बच्चे कैसे लगते हैं? तो उछल के, उछल उछल के नदी में नहाते बच्चे मेंढकों की तरह लगते हैं।
अभी कविता से, उसमें पहला है, इस कविता के पद में कौन कौन से शब्द तुकांत है उन्हें छांटो। जैसे कि इस कविता के पद में निम्नलिखित शब्द तुकांत है, जैसे कि धार, पार, चालू, ढालू, नाम, धाम, दार, सियार, वन, सगन, ले, ढाले, नहाना, छाना आदि कई तुकांत शब्द है, जैसे कि राइमिंग वर्ड्स कहते हैं हम। दूसरा सवाल है, किस शहर में पता चलता है कि नदी के किनारे जानवर भी जाते थे? किस शहर में पता चलता है कि नदी के किनारे जानवर भी जाते? पार जाते ढोर डगर से पता चलता है कि नदी के किनारे जानवर भी जाते थे। यानी कि किस शहर में, एक मिनट, हाँ, किस शब्द से, सॉरी ये क्या है इधर शहर नहीं है, तो ये किस शब्द से, किस शब्द से पता चलता है कि नदी के किनारे जानवर भी जाते थे। तो किस शब्द से पता चलता है कि पार जाते ढोर डगर, इस शब्द से पता चलता है कि नदी के किनारे से जानवर भी जाते थे। इस नदी के तट की क्या खासियत थी? इस नदी की खासियत यह है कि इसके तट कैसे हैं, ऊंचे हैं। चौथा है, अमराई दूजे किनारे डैश डैश चल देती। कविता की ये पंक्तियां नदी किनारे का जीता जागता वर्णन करती है। तुम भी निम्नलिखित में से किसी एक का वर्णन अपने शब्दों में करो। जैसे कि हफ्ते में एक बार लगने वाला हट, हाट मतलब बाजार, तुम्हारे शहर या गांव की सबसे ज़्यादा चहल पहल वाली जगह, तुम्हारे घर की खिड़की या दरवाजे से दिखाई देने वाला बाहर का दृश्य, ऐसी जगह का दृश्य जहां कोई नदी, सॉरी, जहां कोई बड़ी इमारत बन रही हो। तो इस पर या इसमें से किसी एक पर आपको क्या करना है, अपने शब्दों में उसका वर्णन करना है। जैसे कि हमारे गांव में बाजार हाट होता है, है ना, तो हमारे घर के पास मंगलवार के दिन बाजार होता है। हर एक सप्ते में, हर सप्ते के मंगलवार को बाजार होता है। इसमें कई दुकानें होती है, जैसे कि कपड़े की, खिलौने की, सब्जियां तथा अन्य ज़रूरी सामान मिलता है। अपने माता पिता के साथ मैं बाजार घूमने जाता हूँ। बाजार में काफ़ी भीड़ होती है, सभी लोग यहाँ आकर सामान खरीदते हैं। ऐसे कई पंक्तियों में आप क्या कर सकते हो, उसका वर्णन कर सकते हो। तो इसी प्रकार इस सवाल का जवाब आपको लिखना है। तो इस प्रकार इस कविता के जो क्वेश्चन आंसर है, उस क्वेश्चन आंसर को हमें लिखने चाहिए, यानी कि उस क्वेश्चन के आंसर हमें लिखने चाहिए। तो ये जो क्वेश्चन है कि तुम जहाँ रहते हो उसके आसपास कौन सी नदी, नदियाँ हैं, वे कहाँ से निकलती है और कहाँ तक जाती है, पता करो। तो इसमें हम हमारे आसपास निकलने वाली नदियों के नाम भी लिख सकते हैं, जैसे बाऊ नदी, सावित्री नदी, वशिष्ठ नदी, हाँ, जो आपको मालूम है वो नदियों के नाम लिख सकते हैं और वो कहाँ से निकलती है ये भी आप लिख सकते हो। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन के आंसर हमें लिखने चाहिए। आपको कोई आशंका हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद।